तीसरे वनडे के लिए राजकोट पहुंचते ही टीम इंडिया को एक साथ मिली तीन तीन बहुत ही बड़ी खुशखबरी। पूरी टीम इंडिया में छाई खुशी की लहर। जी हाँ दोस्तों, आखिरकार राजकोट पहुंचते ही टीम इंडिया के लिए आई है कौन सी तीन बड़ी खुशखबरी, बताएंगे आपको आज की इस खास वीडियो में आगे। लेकिन इससे पहले आप भी हैं टीम इंडिया के फैन तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक कर दीजिए। साथ ही क्रिकेट के मैदान से जुड़ी ऐसी ही और खबर पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, टीम इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच 3 मैचों की वनडे सीरीज का आखिरी वनडे मुकाबला राजकोट के मैदान पर खेला जाना है। आपको बता दें कि शुरुआती 2 वनडे मुकाबलों में भारतीय टीम ने अपना दमखम दिखाते हुए ऑस्ट्रेलिया को चारों खाने चित किया और दोनों वनडे मुकाबलों में जीत दर्ज कर सीरीज में 2-0 की अजय बढ़त बना ली है। यानी कि अब सीरीज पर कब्जा टीम इंडिया का हो चुका है। अब टीम इंडिया की निगाहें ऑस्ट्रेलिया को इस वनडे सीरीज में व्हाइट वॉश करने पर है। वर्ल्ड कप से पहले भारतीय टीम के खिलाड़ी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे सीरीज में बेहतर प्रदर्शन कर रहे हैं। गेंद और बल्ले दोनों से भारतीय टीम के खिलाड़ियों ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपना बेस्ट मैदान पर दिया है और टीम इंडिया ने अभी तक इस वनडे सीरीज में अच्छा प्रदर्शन किया है। ऐसे में टीम इंडिया की निगाहें आखिरी वनडे मुकाबले में भी ऐसे ही प्रदर्शन पर होगी। आपको बता दें कि टीम इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच सीरीज का तीसरा और आखिरी वनडे मुकाबला बुधवार 27 सितंबर को खेला जाना है और इस मुकाबले से ठीक पहले भारतीय टीम के लिए तीन बड़ी खुशखबरी निकलकर सामने आई है। बात करें अगर पहली बड़ी खुशखबरी के बारे में तो वो विराट कोहली को लेकर सामने आई है। दरअसल आपको बता दें कि विराट कोहली की एंट्री अब तीसरे वनडे मुकाबले के लिए टीम इंडिया की Playing 11 में होने जा रही है। विराट कोहली बेहद ही शानदार फॉर्म में है और उनका टीम में शामिल होना ये भारतीय फैंस के लिए बड़ी खुशखबरी है। बात करें अगर दूसरी बड़ी खुशखबरी के बारे में तो वो रोहित शर्मा को लेकर सामने आई है। पहले खबरें थे कि रोहित शर्मा तीसरे वनडे मुकाबले में भी आराम करेंगे, लेकिन अब जो खबरें निकल कर आई हैं उसके मुताबिक रोहित शर्मा भी तीसरे वनडे मुकाबले में वापसी करेंगे। अगर तीसरी और आखिरी बड़ी खुशखबरी के बारे में बात की जाए तो वो मोहम्मद सिराज को लेकर सामने आई है। मोहम्मद सिराज फिलहाल शानदार फॉर्म में चल रहे हैं और एशिया कप में भी उन्होंने अपनी गेंदों से श्रीलंकाई बल्लेबाजों को खूब छकाया था। अब ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भी मोहम्मद सिराज तीसरे वनडे में अपना बेहतर प्रदर्शन कर टीम इंडिया को जीत दिलाना चाहेंगे और मोहम्मद सिराज की वापसी भी भारतीय टीम के लिए किसी बड़ी खुशखबरी से कम नहीं है। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।